Hi friends, welcome to my channel Nilucreation. आज हम सुंदर सी लटकन बनाएंगे जिसके लिए 3 इंच लंबी चौड़ी 2 कलर की पट्टियां लेंगे। फिर उन पट्टियों को एक के ऊपर एक रखकर पिनअप कर देंगे। उसके बाद उनकी चौखोर सिलाई कर देंगे। सिलाई करने के बाद उनके छोटे छोटे कट लगा देंगे और फिर उसको बीच से मोड़कर और छोटा सा कट लगाकर उसको हम पलट देंगे। पलटने के बाद हम डोरी रखेंगे और उसको बीच से डोरी रखकर सिलाई कर देंगे। सिलाई करने के बाद अब हम सुई धागे से उसको इस तरीके से यहाँ से बीचों बीच से फोल्ड करेंगे और दोनों कोने पकड़कर और यहाँ पर सुई धागे से एक टाँका लगाकर उस पर एक मोती लगा देंगे। इस तरीके से मोती लगा देंगे हम उस पर। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से और बिल्कुल आसानी से बन गई लटकन हमारी। तो आप देखिए कितनी सुंदर लटकन लग रही है। तो ये हमारी पहली लटकन थी। अब इसके बाद हम दूसरी लटकन के लिए 2 गोल पट्टी लेंगे जो कि 3 इंच चौड़ी होगी। फिर उसके बाद उन दोनों को पिनअप करके फिर उनकी गोल सिलाई कर देंगे। सिलाई करने के बाद उनकी कटिंग कर देंगे। गाइस, अगर आपको हमारी ये लटकनें पसंद आ रही हों तो हमारी चैनल को प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करिएगा। पलटने के बाद अब हम इस पे डोरी रखेंगे और डोरी रखने के बाद थोड़ी सी कोने की सिलाई करते हुए आ जाएंगे। थोड़ी सी तिरछी सिलाई कर दी, ये देखिए। अब इसके बाद जितनी सिलाई की है उतनी उसको हम पलट देंगे और नीचे से भी उसको थोड़ा सा सीधा कर देंगे और उसके ऊपर हम प्रेस लगा देंगे। प्रेस करने के बाद ये हमारी लटकन तैयार हो गई है। तो ये देखिए बिल्कुल सरल लटकनें थी दोनों, जो कि बहुत सुंदर लग रही है और बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम सामान में आप इन्हें बना सकते हैं। राधे राधे।